अभिनेता सीताराम पांचाल की मौत का सच आज यहाँ पर हम जानने वाले हैं। अंतिम समय में गिड़गिड़ाकर बोला था कि मुझे बचा लो। दोस्तों, क्या हुआ था इनके जीवन में, किस तरह से यह फिल्मों में आए थे, क्या इनके साथ घटित हुआ था, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानी चैनल में आपका स्वागत है। सीताराम पांचाल हिंदी सिनेमा का वो सशक्त अभिनेता जो एक गरीब परिवार से पैदा हुआ था। हरियाणा के नरवाना में एक चाय की दुकान चलाने वाले श्रीराम पांचाल के चार बेटों में से यह तीसरे नंबर के बेटे थे सीताराम पांचाल। इनका जन्म उन्नीस में हुआ था। सीताराम पांचाल एक अभिनेता बनना चाहते थे बचपन से ही, तो वो पढ़ाई के दौरान ही थिएटरों में हिस्सा भी लिया करते थे, स्कूल और कॉलेजों में। वहाँ कई अवार्ड इन्होंने जीते और कई अवार्ड जीतने के बाद जब उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है तो पढ़ाई पूरे करने के बाद अभिनेता ने वक्त बर्बाद नहीं किया, वो सीधा दिल्ली आ जाते हैं और यहाँ नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में वह एडमिशन ले लेते हैं। दोस्तों, अभिनेता संजय मिश्रा भी यहाँ उनके साथ बैचमेट थे। अब उन्नीस सौ नवासी में दोनों यहाँ से ग्रेजुएट बनकर बाहर निकलते हैं और फिर वो मुंबई चले आए थे और यहाँ पर शुरू हुआ उनका संघर्ष का सिलसिला। संघर्ष करते हैं फिल्मों में आने के लिए। फिर डायरेक्टर शेखर कपूर ने उनको अपनी फिल्म बैंडिट क्वीन में लाला राम का किरदार दिया था। बैंडिट क्वीन फूलन देवी जो डाकू थी चंबल की, उसकी जीवन के ऊपर पूरी फिल्म बनी है। फूलन देवी के ऊपर न जाने कितने ज़मींदारों ने उसका रेप किया था, फिर उसने सारे ज़मींदारों को लाइन में खड़ा कर कर गोलियों से उड़ाया था। वो आप देखना, बहुत ही अच्छी फिल्म है। पूरा बीहड़ दिखाया गया है बैंडिट क्वीन फिल्म के अंदर और पूरी सच्चाई दिखाई गई है। तो उन्नीस सौ चौरानवे में यह फिल्म आती है और आते ही यह तहलका मचा देती है। दोस्तों, पहली ही फिल्म से यहाँ पर जो एक्टर अभिनेता हैं इन्होंने धाक जमा ली थी। फिर उन्होंने कई सफल फिल्मों से पहचान बना ली थी बाद में। दोस्तों, सीताराम पांचाल ने 2001 में फिल्म आई थी लज्जा, उसमें काम किया था, वह सुपरहिट रही थी। 2002 में legend of Bhagat Singh film आई थी, उसमें काम किया था और छोटे किरदारों में भी उनके अभिनय का कोई जवाब नहीं हुआ करता था। दोस्तों, जिन फिल्मों ने उनको बेमिसाल अभिनेता के रूप में प्रसिद्ध किया था उन फिल्मों के भी मैं यहाँ पर नाम लेना चाहता हूँ। पीपली लाइव, पान सिंह तोमर जो कि डकैतों के ऊपर फिल्म है, स्लम डॉग मिलीनियर यह फिल्म भी आई थी, देखी होगी आप लोगों ने, इसमें भी थे। हल्ला बोल फिल्म और जॉली एल एल बी टू जो अक्षय कुमार की थी, इसमें भी वो अभिनय करते नजर आते हैं। अब यहाँ पर निजी जीवन के बारे में जान लेते हैं। उनकी शादी उमा नाम की और लड़की से हुई थी। उनको एक बेटा भी है ऋषभ।
और अच्छे से अपने परिवार में रह रहे थे। दोस्तों, अब यहाँ पर जानते हैं इनकी मौत का सच। इनका जो फिल्मी जीवन है बहुत ही अच्छे से चल रहा था और बड़े बड़े कलाकारों के साथ काम करते, अच्छा अभिनय करते, खूब कमाई धमाई हो रही थी। लेकिन मौत किस तरह से हुई थी दोस्तों, यहाँ पर यह भी जानते हैं। आमिर खान, अक्षय कुमार, अजय देवगन से लेकर बड़े बड़े सुपरस्टार के साथ वो काम कर रहे थे और उनका कैरियर भी बहुत अच्छा चल रहा था। फिलहाल वह कैरियर के चरम पर थे दोस्तों, मगर अचानक ज़िंदगी में सब कुछ उनके थम जाता है। कुछ समय से उनको सांस लेने में परेशानी हो रही थी। वह समझते थे कि उनकी उम्र 50 साल हो गई है, शायद हो सकता है काम करने के सिलसिले में जैसे कि ज़्यादा काम का लोड होता है उससे सांस लेने में दिक्कत हो रही हो। लेकिन दोस्तों, जब वे डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उनकी जांच करते हैं तो पता चलता है कि उनको फेफड़ों का कैंसर है। यह बात सुनते ही उनके पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है और फिर दोस्तों वह कैंसर तेज़ी से फैलने लगा था। अब यहाँ पर क्या होता है, फिल्मों से जितना भी उन्होंने कमाया था सब कुछ उनका कैंसर के इलाज में लग जाता है और अब उनकी किडनी भी फेल हो जाती है। दोस्तों, किडनी फेल हो चुकी थी, इधर इधर सारा पैसा फिल्मों में से जो कमाया था वह इलाज में लग चुका था कैंसर में। अब वह होम्योपैथी पर आ जाते हैं क्योंकि होम्योपैथी का इलाज सस्ता होता है, लेकिन उससे बात नहीं बन रही थी। अब दोस्तों वह सोशल मीडिया पर आते हैं और लोगों से मदद की गुहार लगाते हैं कि मुझे बचा लो, मेरी जान खतरे में है। कुछ यहाँ पर मदद भी उनको मिलती है, लेकिन उस, उस मदद से इनकी पूर्ति नहीं हो पाती है। और फिर दोस्तों 10 महीने तक वह इसी तरह से तड़पते रहे और 10 अगस्त 2017 को उनकी दर्दनाक तरीके से मौत हो जाती है। वह इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं। एक इंसान अपने जीवन में क्या-क्या सपने सजाता है, मैं ये करूँगा, वो करूँगा, फलाना काम, ढिमका काम, ये करके जाऊंगा, लेकिन अंत समय में वह खाली हाथ जाता है। सिर्फ उसके कार्य इस समाज में कुछ दिनों के लिए रह जाते हैं, कुछ दिन उसको लोग याद करते हैं। अगर वह अच्छा काम करता है तो अच्छाई से याद करते हैं, बुरा काम करता है तो बुराई से याद करते हैं। इसके बाद एक दो पीढ़ी गुजर जाने के बाद वह इस धरती रूपी किताब से मिट जाता है। उसके बारे में उसके परिवार की आने वाली पीढ़ियां भी याद नहीं रह पाती हैं, कुछ भी याद नहीं रख पाती हैं। ये जिन घरों के अंदर हम आज रह रहे हैं, सौ साल पहले इनके घरों के अंदर न जाने कितने लोग रहते होंगे जिनको हम नहीं जानते हैं। और आज से सौ साल के बाद, डेढ़ सौ साल के बाद इसी जगह पर जहाँ पर हम रहते हैं, न जाने कौन-कौन रहेगा और वो हमारे बारे में भी नहीं जानेगा। हालांकि वो हमारा ही वंशज रहेगा, लेकिन वो हमारे बारे में नहीं जानेगा, क्योंकि हम ही अपनी पहले वाली पीढ़ियों के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, तो फिर हमें ही कौन याद रखेगा। तो इस संसार में हम कुछ दिन के लिए आए हैं, हम अब फ़िलहाल जिंदा हैं। इससे पहले हम अलोप थे, क्या थे कुछ पता नहीं, इसके बाद में हम क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, कुछ पता नहीं। हम कुछ दिनों के लिए साठ सत्तर साल के लिए इस धरती पर आए हैं, एक सपने की भांति। तो इस धरती पर आकर के हमें अच्छाई करनी चाहिए लोगों के साथ और किसी के साथ बुराई ना करनी चाहिए। दोस्तों, जीवन बहुत क्षण भंगुर है। आपको हमारी ये कहानियाँ कैसी लगती हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखा ज़रूर करें, जिससे कि हमें और ज़्यादा उत्साह बढ़ेगा और ऐसी अच्छी अच्छी स्टोरीज लेकर आपके समक्ष आएंगे। अगला पूरा मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, देखते रहें फिल्मी कहानी चैनल। जय हिंद, जय भारत।